हेलो दोस्तों, TELECOM GURU यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज का जो वीडियो है हमारा ये PANASONIC S V N five double one से रिलेटेड है। मेरे पास कई क्वेरीज आई थी how to configure email integration into this Panasonic S V N five double one and साथ में कि कैसे हम इसको मोबाइल में कैसे हम असाइन करते हैं कि अगर हमें को किसी को डिलीट करना है या ऐड करना है किसी मोबाइल को हम कैसे असाइन कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम आपको दोनों चीज़ें बताएंगे। पहले आपको कि मोबाइल में कैसे असाइन करते हैं, उसके लिए मैं आपको मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर लेके चलूँगा, और साथ में जो है दूसरा उसमें कि ईमेल INTEGRATION कैसे करते हैं। तो email integration is a major part of this, जिससे कि आपको पता चले कि कैसे हम इसको प्रैक्टिकल यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आपको जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिए आपको स्क्रीन पर मोबाइल पे लेके चलता हूँ। हमने ये एक ऐप इंस्टॉल कर दिया है अपने मोबाइल के अंदर। ये पैनासोनिक वीडियो इंटरकॉम्स का वीडियो इंटरकॉम के नाम से प्ले स्टोर पे अवेलेबल होता है। वो ऐप को ओपन किया तो सबसे पहले उसमें आता है रजिस्टर करने का। रजिस्टर करने का मतलब मीन्स आपको अपने जो वीडियो डोर फोन है उसी से रजिस्टर करना है, और वहीं पर आपको सबसे पहले उसमें जैसे मेनू ओपन करना है वीडियो डोर फोन में, और डाउन करके आप उसमें ऑप्शन आता है चेंज सेटिंग्स। चेंज सेटिंग्स में जाएंगे और चेंज सेटिंग में जाने के बाद आप उसमें ओके करेंगे, और ओके करने के बाद देन आपको उसमें ऑप्शन आएगा, में इनिशियल सेटिंग आएगा, रिंग रिंग टोन्स आएगा, connected devices and network and register. तो आप रजिस्टर में जाएंगे। जब भी आपको मोबाइल को रजिस्टर करना है या डिलीट करना है तो आप रजिस्टर में जाएंगे, आप ओके करेंगे, और उसमें फिर रजिस्टर और कैंसिल का ऑप्शन आएगा। तो उसमें रजिस्टर में हम क्लिक करेंगे और उसमें स्मार्टफोन वन टू थ्री फोर चार फ़ोन हम रजिस्टर कर सकते हैं। तो पहले हम जैसे ही स्मार्टफोन वन का को हम ओके करेंगे, उसी समय हमें यहाँ पर मोबाइल में रजिस्टर का बटन प्रेस करना है। मैं यहाँ पर ओके कर रहा हूँ और ये मैंने रजिस्टर का बटन इसमें प्रेस किया। तो अब उसमें जो है अभी रजिस्टरिंग शो कर रहा है और मैसेज आ गया स्मार्टफोन के ऊपर कि रजिस्टर्ड, यानी आपका जो है रजिस्ट्रेशन हो गया है। अब हम आगे इसको देखते हैं कि भाई कैसे हम इसको उसमें रजिस्टर करते हैं ईमेल कॉन्फ़िगरेशन के लिए। अब इसमें हम यहाँ पर ओके करेंगे, ओके किया, अब ये हमारा कनेक्टेड हो गया। अब ये देखिए, अब इसको हम और ये हमारा जो है सेटिंग के अंदर, और सेटिंग के अंदर यहाँ पर आता है ईमेल नोटिफिकेशन। तो ईमेल नोटिफिकेशन पे जाएंगे और ईमेल नोटिफिकेशन में यहाँ पर आप देखेंगे तो email notification address, notification selection, तो उसे बाकी सारे ऑप्शंस इसी तरीके से ओपन होंगे। तो हम सबसे पहले इसको हम रजिस्ट्रेशन से शुरू करते हैं, क्योंकि जो इनिशियल सबसे पहले इसमें जो शो होगा दैट इज़ रजिस्ट्रेशन. तो आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे और रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आप सेंडर्स ईमेल एड्रेस, तो सेंडर्स ईमेल एड्रेस सपोज़ हम एक टेस्ट ईमेल एड्रेस को हम टाइप कर रहे हैं और ये ईमेल एड्रेस हमने इसमें डाल दिया, तो सेंडर्स ईमेल एड्रेस आ गया। अब इसके बाद आप डालेंगे यहाँ पे एस एम टी पी, ये हमने अभी जीमेल की आईडी यूज़ की है तो इसलिए Gmail address S M T P dot Gmail dot com ये यूज़ करेंगे। फिर इसके बाद आता है पोर्ट नंबर, तो पोर्ट नंबर में आपको जो यूज़ करना है वो फाइव एट सेवन यूज़ करना है और इसमें T L S security type में आपको यूज़ करना है टी एल एस। और इसके बाद हम सेटिंग्स में जाएंगे। सेटिंग्स के अंदर यहाँ पर हम सेम वही आ, उसको ईमेल एड्रेस को यूज़ करेंगे जो हमने पहले यूज़ किया था। और देन हम उसमें जो पासवर्ड यूज़ करेंगे, अब वो पासवर्ड जो है इसमें आप जैसे आप इसमें टाइप करेंगे तो ये ये हमने इसमें पासवर्ड एक इसमें डाला और हम इसको यहाँ ओके करेंगे। अब जो है यहाँ पर नेक्स्ट क्लिक करेंगे। जैसे ही हम यहाँ नेक्स्ट क्लिक करेंगे तो ये एक मेल भेजेगा, टेस्ट मेल, जो कि जो हमने आईडी इसमें रजिस्टर्ड की है। अगर वो आपकी आईडी सही है तो इसमें मेल आपके इसमें इसमें शो होगा कि भाई आपको ओके हो गया। अब देखिए ये इसमें आया the setting was registered to the main monitor after a test mail was email was send. तो ये एक ईमेल आपके उस पर रिसीव हुआ है, जो आप उस आईडी को खोल के चेक भी कर सकते हैं और मैं भी आपको शो कर देता हूँ। देखिए क्या ईमेल आपके पास आया है। अब ये देखिए इसमें जो हमारा मेल आया हुआ है, ये देखिए वीडियो इंटरकॉम टेस्ट के नाम से मेल आया हुआ है। और इस मेल को जैसे हम ओपन करेंगे तो उसमें देखिए मेंशन आ रहा है कि this is a test mail from the video intercom system. तो ये आपका सेंडर्स मेल हो गया, जो जो आपने आईडी स्टोर की है सेंडर्स की, मतलब जहाँ से आपका मेल जाएगा। तो दैट मीन्स कि आपको इसमें दो आईडी रिक्वायर्ड होंगी, एक रिसीवर आईडी और एक सेंडर आईडी। ठीक है, रिसीवर आईडी में भी डिफरेंट, जो आप अपनी मेल आईडी दे सकते हैं, और सेंडर आईडी आपको कोई भी एक बना सकते हैं नई आईडी जिससे कि आप भेज सकते हैं। तो इसके बाद देन नेक्स्ट जो स्टेप आता है वो ईमेल नोटिफिकेशन एड्रेस का आता है। तो ईमेल नोटिफिकेशन एड्रेस, तो इसमें हम जो भी जैसे हमारे को कोई भी आईडी अपनी यूज़ करनी है, सपोज़ जो ईमेल उसके लिए, तो वो भी हम यहाँ पे दे सकते हैं कि जैसे अभी हमने एक इसमें मेल आईडी स्टोर की हुई है याहू की, तो इसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि हम आईडी जीमेल की रखें। तो इसमें हम चार जो है एड्रेस जीमेल के या याहू के या कोई भी मेल आईडी आप इसमें चार यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप एड्रेस लिखेंगे, सपोज़ जैसे मैं दूसरी आईडी भी डाल देता हूँ इसमें, तो ये हमने जीमेल की एक आईडी हमने यूज़ कर रहे हैं। तो तो इसमें जैसे ही आप ये इस एड्रेस को आप वो करेंगे तो इसमें भी एक टेस्ट मेल ये सिस्टम भेजेगा और आपको उससे पता लग जाएगा कि भाई आपका आपको अगर मेल रिसीव हुआ है तो समझ लीजिए कि आपका कॉन्फ़िगरेशन हो गया। तो यहाँ पर भी आप जैसे ये हमने इसमें टाइप किया, एक जीमेल का हमने एक एड्रेस इसमें टाइप किया है और यहाँ पर हम ओके करेंगे, नेक्स्ट, और नेक्स्ट करेंगे तो test mail will be send और ये टेस्ट मेल आपके उस आईडी पे पहुँच जाएगा जिस पर को आपको मेल करना है। तो इसमें दो एड्रेस रिक्वायर्ड होते हैं। एक पहला एड्रेस सेंडर्स एड्रेस होता है, देखिए इसमें आ गया ये test mail was send, confirm that the email has received. तो ये यहाँ पर अब जैसे ही आप अपने मेल को चेक करेंगे और आपके मेल में मेल एक वीडियो इंटरकॉम के नाम से आएगा और उसको भी मैं अभी शो कर देता हूँ, तो आप इसको रजिस्टर कर देंगे। तो ये आपका जो है कॉन्फ़िगरेशन डन हो गया। आ गया रजिस्ट्रेशन, रजिस्टरिंग कंप्लीटेड और ऑन द मेन मॉनिटर. तो अब आपका ये रजिस्टर्ड कंप्लीट हो गया। ये हमारा देखिए दूसरा मेल जो आया है जो रिसीवर आईडी से आया है और इसमें आप देखेंगे कि ये आईडी जो फ्रॉम जो हमने सेंडर आईडी है वो सेंडर आईडी आ रही है और रिसीवर आईडी आ रही है। तो दैट मीन्स कि आपके both the mails are correct. तो जो ये आपके उस पर रिसीव हो गया। अब हम जब भी इसको इंस्टॉल मतलब मीन्स जब भी हम इसको एक्टिवेट करेंगे तो हम आ, हमारी जो मेल रिसीव होगी वो इस आईडी पे रिसीव होगी। ये आपको सबसे पहले एक कॉन्फ़िगरेशन करना है, जो जो मेल आईडी आप यूज़ कर रहे हैं, जो सेंडर ईमेल आईडी यूज़ कर रहे हैं, जैसे जीमेल की हम यूज़ कर रहे हैं अभी प्रेजेंट के केस में, तो इसमें आपको जो है अपने मेल के यहाँ पर मैनेज गूगल अकाउंट में जाना है। एक बार ये सेटिंग पहले करनी है आपको, और उसके बाद यहाँ पर सिक्योरिटी में जाना है, और सिक्योरिटी में जाने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आता है टू स्टेप वेरिफिकेशन। तो टू स्टेप वेरिफिकेशन में ये हमेशा ध्यान रखना है, अगर क्लाइंट ने सपोज़ ये टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन किया हुआ है तो आपको ये टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑफ करना पड़ेगा। और साथ में जो नीचे की तरफ आप अगर जाएंगे तो एक ऑप्शन इसमें यहाँ पर आता है लेस सिक्योर ऐप्स। जो लेस सिक्योर ऐप्स हैं यहाँ पर ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ होता है, तो इसको आपको ऑन करना पड़ेगा, तभी आपके जो कॉन्फ़िगरेशन है वो तभी आपको जब आप इसे ये रजिस्टर करेंगे तभी वो सक्सेस आपकी यस देगा, अदरवाइज़ आपकी जो है ये कॉन्फ़िगरेशन स्टोर नहीं होगी और उसमें फेल्ड दिखाएगा। तो ये आपका करना कंपलसरी है। अब देखिए ये अब हम प्रैक्टिकली डेमो करके देखते हैं कि भाई हमने इसमें सेंडर्स ईमेल आईडी डिफरेंट रखा है और रिसीवर्स डिफरेंट रखा है। अभी हमने जो है ये रिसीवर ईमेल आईडी आपके सामने ओपन किया हुआ है और अब मैं इसको कॉल को रिंग करता हूँ। ये देखिए मैंने रिंग किया, अब अब ये हमने जैसे कॉल पिक किया, ठीक है, ये हमने अटेंड किया और अब इसमें जो है हमने इसको डिस्कनेक्ट कर दिया। तो ये अब देखते हैं हमारे यहाँ पे इनबॉक्स में कि ए, कोई मेल रिसीव होता है। देखिए ये मेल रिसीव हो गया वीडियो इंटरकॉम नोटिफिकेशन के हिसाब से, और इसके साथ अटैचमेंट में आपको ये एक फ़ोटो आपको अटैचमेंट में मिल जाएगी। ये देखिए ये इसमें फ़ोटो अटैचमेंट में आ गई। तो दैट मीन्स कि आपका, और इसमें मेंशन भी आएगा कि डोर फ़ोन वन से आई है या डोर फ़ोन टू से आई है, ये भी इसके अंदर क्लियर कट मेंशन आएगा। देखिए कितनी आसानी से आपने कैसे इसको ईमेल इंटीग्रेट किया और कैसे हमने इसको रजिस्टर और डी रजिस्टर किया, अनरजिस्टर किया। तो ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, बट स्टेप्स आपको ध्यान रखने हैं कि जो भी आप ईमेल आईडी आप यूज़ कर रहे हैं, या चाहे जीमेल की हो चाहे याहू मेल की हो, तो आपको एसएमटीपी सर्वर जो है, एसएमटीपी सर्वर जीमेल के लिए 587 है, याहू के लिए डिफरेंट होता है, वो आप you can search on the Google. तो इससे आप उसको उसी के अकॉर्डिंग कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। सेंडर जो ईमेल आईडी है उसका आपको पासवर्ड ज़रूर देना पड़ता है उसको, और जो रिसीवर है उसके लिए पासवर्ड की कोई ज़रूरत नहीं है। उसमें आप चार ईमेल आईडी दे सकते हैं और चार मोबाइल्स पे इसको हम रजिस्टर कर सकते हैं। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा and press the bell icon. Thank you.